अगेन आई वेलकम यू और तो माई चैनल नीट्रोनल्स आज के इस वीडियो में हम दो डिजिस क्वासी और कर और मरासमस के बीच में डिफ्रेंस करेंगे इस वीडियो से रिलेटेड वीडियो एक और मैंने पहले भी पोस्ट कर दिया है इस टापिक को अच्छी तरह से समझने के लिए पीछले वीडियो पीएम को भी जरूर देखें और वीडियो सुरू करने से पहले सब्सक्राइब कर ले हमारे चैनल को और बेल आइकन का बटन दवाना ना भूले ताकि हमारा सबसे लेटेस अप्टेट आप तक सबसे पहले पहुचे तो चलिए सुरू करते हैं जो दोनों ही डिजिस है क्वासी और कर और मरासमस दोनों ही माल नूट्रिशन प्रॉबलम है मतलब को पोशन का जिसको हम हिंदिय में को पोशन करते है इसमें मेनली क्या होता कि प्रोटीन की कमी हो जाती है इन दोनों विमारी में जो सबसे पहला इसका सिंटम्स होगा ओ यी डीमा होगा इसका दूसरा नाम हाइपो-Albominamia भी है जो कि क्या होता है डिफिसेंसी अलbominamia की हो जाता है जो कि एक और ही प्रोटीन है यह क्या होता है कि Quasiorkar के patient में इसकी कमी हो जाती है और Marasmus के patient में यह sufficient रहता है इसकारण जो swollen ankle यानि edema जो symptom है वो सिर्फ Quasiorkar के patient में ही दिखता है अब देखिये जो album inemia जो है इसकी कमी से एक और ही symptoms अकर होता है जिसको हम लोग distant abdomen कह सकते है या फिर कह सकते है कि जो tummy बढ़ा हो जाता है जिसका पेट बढ़ा हो जाता है तो ये भी किस disease का symptom है Cozioarkar का है Cozioarkar में क्या होता है Cozioarkar के Children's में उनका जो tummy रहता है यानि जो पेट रहता है वो थोड़ा बढ़ा रहता है तो जो उनका पेट जो बड़ा होया वो कोई subcutaneous fat के deposition नहीं होता है वो albuminemia protein की कमी से हो जाता है अब देखिए जो दूसरा symptom है वो है hepatomegaly that means enlargement of the liver इसमें क्या होता है कि liver बड़ा हो जाता है which is present in the case of caucyorker यह सिर्फ और सिर्फ caucyorker के patient में दिखेगा और इसको कहा गया है hallmark of the caucyorker patient यानि अगर कोई भी caucyorker का patient है तो उसमें पक्का है कि उसका उसमें hepatomegaly होगा ही और यह क्या है कि जो marasmus के patient होते हो उनमें यह absent रहता है that means क्या देख लिए इडीमा और क्या है कि caucyorker में present है और marasmus के patient में absent है appetite means feeling of the hungerness मतलब भूख लगना ठीक है यह क्या होता है कि caucyorker के patients में poor होता है मतलब उन लोग को भूख लगता ही नहीं है और साथी सब मरasmus के patient में यह ठीक रहता है मतलब उन लोग को जो नॉर्माली जैसे लोग को भूख लगता उससे भी भूख लगेगा लेकिन करना नहीं जगता है कि रही कोई मतलब नहीं है इसका पंटीव होनी पाता है तो एक देखन हो पूरी तरसे लेजिये उसमें रहे इनरजी मा रहे है वो lazy ही रहेगा उसका interest उसमें नहीं रहेगा वो काम करने में लेकिन मरासमस का patient जो रहेगा वो करना चाहेगा लेकिन इनर्जी की कमी के कारण वो कर नहीं पाएगा In the case of quasi worker the skin is dry and askely this is the flag sign of this disease ये जो quasi worker के patient होंगे उनका क्या होता कि skin dry रहता साथ मतलब रुखड़ा रुखड़ा roughness उनके skin में रहता और इसी को हम लोग flag sign of this disease कहते हैं यानि जो अराम से उपर से दिख जाएगा जिसको कह सकते हैं कि आसानी से कोई भी जिससे देख ले ये इसका केरेक्टर है quasi worker का लेकिन मरासमस के patient में ये क्या होता है कि बहुत ही कम होता है quasi worker के affection में बहुत ही कम रहता है तो इसका identify हम लोग आराम से कर लेता हैं कि कौन सा patient quasi worker का और कौन सा मरासमस का recovery की बात हुई कि क्वासियोरकर का patient कितना जल्दी recover करेगा और मरासमस का कितना जल्दी recover करेगा तो इसमें क्या होता है कि क्वासियोरकर will recover in long time क्वासियोरकर के patient को recover करने में अच्छा समय लग जाता है लेकिन मरासमस के जो patient होते हैं सब जल्दी जल्दी ही recover कर लेते हैं अपने body को देखे mortality rate मतलब मरने के chances कितना रहता पैसेंट का तो वह quasi worker के patient में जो early stage होता है quasi worker का उसी time से जादा mortality rate उसका रहता है कि मतलब जो सुरुवात हुआ है quasi worker disease का उसमें तब ही जाकर के लगता है कि मतलब वह बच्चा जो है वह dead हो जाएगा लेकिन मरासमस के case में क्या होता है कि mortality rate जो रहता वह quasi worker से बहुत ही ज्यादा कम रहता है यानि mortality rate in the case of marasmus the mortality rate is less than the quasi worker quasi worker से बहुत ही ज्यादा कम रहेगा so the question is when best feeding is replaced by a less nutritive food low in protein calorie the infant below the age of one year are like to suffer from option is marasmus rickett quasi worker and pneumonia question कह रहा है कि breastfeeding अगर बच्चे का हटा दिया जाए किसी बच्चे का और उसका जो food material है उसमें से protein और calorie को कम कर दिया जाए और उसका age limit कितना दिया है one year के age में तो वह कौन से बिमारी से suffer करेगा तो याद किजे कि रिकेट जो है वो vitamin D की कमी से होता है निमूनिया एक common disease है quasi worker का age limit क्या है 18 months के उपर के बच्चों में होता है और marasmus क्या marasmus is under the one year babies और उसमें marasmus और quasi worker दोनों ही क्या एक protein deficiency disease है लेकिन इसमें जो condition जो apply किया question वो है one year तो one year किस में होगा marasmus में so the option correct option is option no.a तो गाइज इस वीडियो में इतना ही subscribe करना न भूले और bell icon को दवाना भी अगर कोई question है तो उसे comment box में दे दे और वीडियो को like share और comment करना न भूले